कई लोग ऐसे होते हैं जो INTROVERT होते हैं और उन्हें लोगों का सामना करना पसंद नहीं होता। यह उन्हें अंदर से नष्ट कर देता है क्योंकि उनकी सोशल स्किल्स खराब होती है और वे बातचीत करने में अच्छे नहीं होते हैं। वे तनावग्रस्त महसूस करते हैं और अकेले रहते हैं, लेकिन वास्तव में वे अकेले रहना नहीं चाहते। यह चिंता अत्यधिक सोचने जैसा है। इधर-उधर चलने वाले विचार उन्हें अभिभूत महसूस कराते हैं। वे अपनी मानसिकता बदलना चाहते हैं और अपने डर का सामना करना चाहते हैं और किसी भी बाधा और कठिनाइयों पर काबू पाना चाहते हैं, क्योंकि देर सबेर हम इसका सामना ही करते हैं। वे नहीं जानते कि खुद को आंतरिक, मानसिक और शारीरिक रूप से मजबूत कैसे बनाया जाए। यह कई INTROVERT लोगों में आम है। अच्छा महसूस करने के लिए तुमको अपनी और अपने काम की प्रशंसा करने की जरूरत है। तुमको लोगों से बात करने की जरूरत है, चाहे वह हवाई अड्डे पर तुमसे मिलने वाला कोई व्यक्ति हो या यात्रा के दौरान तुम्हारे बगल में बैठा कोई व्यक्ति हो। तुमको अपने बारे में अच्छी बातों के प्रति जागरूक रहना होगा। तुम जो करते हो उससे तुम्हारी भावनाएँ और विचार निर्धारित होते हैं। तुमको अपना ख्याल रखने की जरूरत है और तुमको कनेक्शन तलाशने की जरूरत है, चाहे वो एक दोस्त हो, साथ में काम करने वाला कोई सहकर्मी हो या सोशल मीडिया पर कोई कनेक्शन हो। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि तुम अपने शौक, रुचियों, दिन प्रतिदिन की आदतों के बारे में अच्छा महसूस करते हो। एक बार जब तुम अपने बारे में अच्छा महसूस करने लगते हो तो तुम वह दूसरों के साथ साझा कर सकते हो। कई लोगों के साथ एक और मुद्दा यह है कि वे जिस चीज को शुरू करना चाहते हैं उसमें उन्हें सफलता मिलेगी या नहीं, इस पर डाउट होता है। हम सभी को डाउट और फियर है, लेकिन अंदाजा लगाओ कि ये क्या है। डाउट एक ऐसी चीज है जो तुम्हारी CUCCESS की JOURNEY में एक रुकावट मात्र है। याद रखो, इतिहास के प्रत्येक महान व्यक्ति को किसी न किसी पॉइंट पर डाउट था, लेकिन उन्होंने डाउट को खुद को ओवरकम करने नहीं दिया। उन्होंने इसे अपनाया और इसे अपने सपनों के लिए एक सीढ़ी के रूप में इस्तेमाल किया। पृथ्वी पर सबसे डोमिनेंट और एडवांस्ड प्राणी होने के नाते तुम्हारे पास पावर और पोटेंशियल है। अपना DETERMINATION और इच्छा शक्ति से तुम कोई भी कार्य को पूरा कर सकते हो। ऐसा कोई कार्य या प्रयास नहीं है जो तुम्हारे क्षमताओं से परे हो, क्योंकि तुम्हारे पास असाधारण क्षमताएँ हैं। ये क्षमताएँ किसी भी व्यक्ति को विपरीत परिस्थितियों पर विजय पाने और सबसे बड़ी फेलियर को भी शानदार CUCCESS में बदलने में सक्षम बनाती हैं। यह स्वीकार करना आवश्यक है कि यह क्षमता शायद मानव जाति के पास सबसे बड़ी ताकत है। जब कोई काम में बंधा होता है तो उसको अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलना मुश्किल होता है। हमने देखा है कि बहुत से लोग अपने काम से बंधे हुए हैं, यानी वे लोग अपनी सीमा के अंदर एक तरह से बंधे हुए हैं और लगभग असंभव है कि उससे बाहर निकलें।
इस तरह की सोच वाले लोग जीवन में कभी सफल नहीं होते। यह स्वीकार करने के लिए अपनी मानसिकता बदलो कि तुम गलतियां करने जा रहे हो। इंसान हमेशा गलतियों से सीखता है। चीजों को जिज्ञासा के साथ स्वीकार करना और तुम्हारे कोशिश अपने जीवन में चिंता को दूर करने में मदद करेगा।